नमस्कार दोस्तों जैसरी दाम हरार महादेव और एक बार आपका फिर सागत है मेरे यूट्यूब चैनल में और आप सभी को आज नाग पंचमी तो आप सभी को नाग पंचमी के हारी सुप्रामना है तो जैसे कि आपको पता होगा कि अभी हमारे सिर्फ बागश्वर दाम बा कानपुर में तो आपको दिखाते हैं लेके अंदर आपको दिखाते हैं ऐसलं पस्व पति नाथ कि पना हुआ है कि तो हमारे बहुत से बहुत भिए रहन तो जाने सकते हैं नेपाल एस टाइम पर तो आपको यहिँ दिखांए ते हैं पस्व OF परिखात में इसके थे याला मंदिर और नॉर्मली यहां पे इतने भीड़ होती नहीं है, बिल्कुल सांथ होता है यहां पर कोई नहीं होता से, पेग्या दो लोग होते हैं जो मंद्री के टेक केर ही होंगे आज नाक पंचमी हैं इसलिए यहाँ पे इतने भीड है अब अभी भी लोग आ रहे हैं काफी लोग आयो गए हैं अब सामने गंगा जी दही कितने बड़ी हुई हैं गंगा जी परसात की वज़ा से यह है वो परसोपतिनाची के मंद्री के जैसाई मंदीर बना हुआ है यह भी और यहां सब दुकाने लगी हुई है नॉर्मी लगी दुकाने लगी नहीं होती हैं यहां पे यह आज लग गया है यहां पे फुर्ता अब लगने लग गया हो लेकिन अभी मैं कुछ दिन पहले भी आया सो दुकानी नहीं थी यह पे इस सब दुकान लगी हुई है यह अपे और अभी मैं नंगे पहर हूं तो मेरा प्याठ बहुत जल रहा है लेकिन कोई बाप नहीं तो यह दिखाते हैं आपको यह कुमा है डग दिया गया है कुमे को और वहाँ पर एक सिविलिंग है माता जी के पीछे एक यह माता जी है एक वो सिविलिंग अंदर बने हुए छोटे से और एक सिविलिंग है आएए गंगा जी देखते हैं गंगा जी इंको देखने बड़ा इन मन हो रहा है बहुत ज्यादा बढ़ गई है और यह हमारे बजंग विली जी है जाय दुगाएं लगी हो यह फूलों की दोनों तरफ और अधर भी फूलों की दुकान है और यह हैं अं पहले देखे आते हैं कि मिरभाई भी आया वाए यह देखिए कितना ज्यादा बढ़ा हो आए आगे नहीं जाएंगे लगी सिर्फ तेन सेड़ी देख रहे हैं बस लास्ट टाइम आया थे तो पुरा नीचे तक वहां तक जहां यह दिख राया आपका लो है उसके भी नीच प्राइब हाल था पूरा अभी तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है अग्या चलते हैं यहां पर प्राहणा लगता है एक सिविलिंग जैसे बहेनाजी यहां पर सिविलिंग है और यहां पर इपना वो फीमिल लोग उनका चेंज करने के लिए अपड़े अपड़े जो नातियां के अंगा जी में उसके बाद और यहां पर एक पूजा हो रही है अंदर सिरी को लेश्वर महादेव जीता है यह मंदिर अंदर पूजा हो रही है और यह सामने संतोस्ति माथाजी का है और को गुरु देव जी है उनका मूर्ति है यहां पर मंदिर बना हुए परजंग बली यमाता जी जाए गड़ेवां जी दोने होए शेरा वाली का मंदिर है यह बहुत बड़ा मंदिर नहीं है दोस्तों छोटा समंदिर है जो में हाइलाइट है वो यह है कि यह सिपतिनाच जी की जैसा मंदिर है अभारे कानपूर में भी आई चलते हैं मंदिर के अंदर दस्तों कराते हैं आपको पस्तों पतिनाच जी के अपने कानपूर में अब मुझे पता नहीं के अंदर कैमरा एलाओ जिक नहीं लाओ है लेकिन चलते हैं लेगे देखते हैं मेरा भाई आया है कोचा कर रहा है अज बती जुग लेकिन नहीं आया है अपने सोधूर है और वी है यह देखिए पंच मुखी हैं यह पांच उतरप इनका सीस है और यहाँ भी साथ पूजा हुई यह भी थोड़ी यह दर नहीं जाते हैं कोई-कोई पूजा हुआ है भी तो जाना ठीक नहीं लग रहा है आई उस्तर दिखाते हैं यह दिखा देखिए आपको यह देखिए पांच मुखैन के यह दोस्तों पसपत्राज्य का मंदिर तो मैं जा चुका हूँ नेपाल के पसपत्राज्य मंदिर में दो बाग तो विखुल ऐसे ही बने हुए वो भी गंगा जी का लेवल देखिए दोस्तों कितना जादा बढ़ा हुआ है इस तो में और अभी मैं जाहां बेठा हूँ वहें पर बस पानी आया हुआ है अगर इसमें गिरे एक बार तो फिर गए कोई चांस ही नहीं है अगर आपको तेरना नहीं आता हो तो और दोस्तों यह गेट बंद है बंद निच्छे से टाग जा सकते अंदर लेकिन जाने का मन तो नहीं हो रहा है तोंकि कोई मना न कर दे और यहां पर जो है यह काल भेरो पर यहां पर आएंगे तो इन से बचके रहिएगा बहुत बंदर है यहां पर यह आपके पास जो भी चीजेंगे इसको चिनने का प्रयास करेंगे तो अब देख तेरीएगा कुछ बंदर यहां पर हैं आप कुछ वो पेड़ों पर खेल रहे हैं वह देखिए उनकुत में तो देखिए तो इस पागा ध्यान लखेगा अब निसमानामान को दरस रच्चित रखेगा दिखाइ जो चलते हैं से अब जोस्तों और आप लोग को पसपति राजी के दस्काटे का मन्हें और अपने पाल नहीं जा सकते हैं कि इसे कारणवर्स तो आप यहां आ सकते हैं यहां पर कानपूर में दो जगा हैं पसपति राजी के मंदिर एक तब यहां पर यह कोईला आप देख लिजय का उसको भी को बंदीरी बहुत है तो चलते हैं आप और अब आप से मिलता हूं किसी और वेडियो में और अभी में तो फूजा कर लेता हूं जो आने बेसा है कि यह वोट नटकत चाहने जी कि यह पास है वालोग इसमें पड़ा है आदो तब दोस्तों चलते हैं यहां से और आपसो भी को एक वाक फिर से और आप मैं आपसे मिलता हूं कि इस दिन किस्टिया और मंदिर में तब तक मध्यान रखे दोस्तों जैसे राम हरर महादेव जय बजरंग वली